नमस्कार श्रोता मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल रश्मि की दुनिया में। आज हम गद्य साहित्य के असाइनमेंट के एक और प्रश्न का विश्लेषण करेंगे, जो है रामचंद्र शुक्ल के जीवन और साहित्य के विषय में। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के माताजी का नाम निवासी देवी था। इनके पिता का नाम पंडित चंद्रवली शुक्ल था। रामचंद्र शुक्ल जी के माताजी का नाम क्या था? निवासी देवी। और उनके पिता का नाम था पंडित चंद्रवली शुक्ल। उनका जन्म 4 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी को बस्ती के अगोना नामक गांव में हुआ था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कहाँ हुआ था? अठारह सौ चौरासी को बस्ती के अगोना गांव में 4 अक्टूबर को हुआ था। इनका प्रारंभिक शिक्षा मिर्जापुर और बाद में प्रयाग में हुआ। वे पहले मिर्जापुर में पढ़ते थे और बाद में प्रयाग में पढ़ाई की। मिर्जापुर के लंदन मिशन स्कूल से शुक्ल जी ने स्कूल की अंतिम परीक्षा सन 1901 में उत्तीर्ण की। मिशन स्कूल से शुक्ला जी ने अपनी अंतिम परीक्षा 1901 में उत्तीर्ण की। शुक्ल जी ने कायस्थ पाठशाला प्रयाग में इंटर किया। आगे उन्होंने इंटर कहाँ पे किया था? कायस्थ पाठशाला प्रयाग में किया। आगे उनका संपूर्ण अध्ययन स्वाध्याय से हुआ। आचार्य शुक्ल का बचपन अवध क्षेत्र में गुजरा। आरंभिक शिक्षा के साथ उन्होंने उर्दू, अंग्रेजी, बंगला और हिंदी भाषा और साहित्य का गंभीर अध्ययन किया। आचार्य शुक्ल ने एडिसन के एसे ऑन इमेजिनेशन का कल्पना का आनंद नाम से अनुवाद किया। उन्होंने एडिसन के ऑन इमेजिनेशन का अनुवाद कल्पना का आनंद के नाम से किया। इन पुस्तकों को एक मोहल्ले में फैली बातों से दूसरे मोहल्ले वालों को परिचित कराने के रूप में समझना चाहिए, स्वतंत्र समालोचना के रूप में नहीं। इन पुस्तकों का एक मोहल्ले में फैली बातों से दूसरे मोहल्ले वालों को परिचित कराने के रूप में समझना चाहिए। इन पुस्तकों को एक मोहल्ले के से फैली बातों को दूसरे मोहल्ले वालों से परिचित कराने के लिए समझना चाहिए, स्वतंत्र समालोचना के रूप में नहीं। आचार्य शुक्ल ने छायावाद का प्रतिनिधि कवि पंत को माना है। आचार्य शुक्ल छायावाद के कवि पंत को मानते थे। मिर्जापुर के तत्कालीन कलेक्टर वे रामचंद्र शुक्ल को एक कार्यालय में नौकरी भी दे दी थी। वे एक कार्यालय में नौकरी करते थे, पर हेड क्लर्क से उनके स्वाभिमानी स्वभाव की नहीं पटी। उनको हेड क्लर्क का काम पसंद नहीं आया। उनके स्वाभिमान को ठेस पहुँचा, उसे उन्होंने छोड़ दिया। फिर कुछ दिनों तक रामचंद्र शुक्ल मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक रहे। कुछ दिन वे मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक भी रहे। सन 1909 से 1910 संपादन के वैतनिक सहायक के रूप में काशी आ गए। 1909 से 1910 के बीच वे काशी आ गए। वहीं पर कभी वहीं पर काशी नगरी प्रचारिणी सभा के विभिन्न कार्यों को करते हुए उनकी प्रतिभा चमकती रही। नागरी प्रचारिणी पत्रिका का संपादन भी उन्होंने कुछ दिनों की काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी अध्यापक के रूप में हो गई।
उसके बाद वे काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी के अध्यापक रूप में कार्य करने लगे। वहाँ से एक महीने के लिए वे अलवर राज्य में भी नौकरी के लिए गए, पर रुचि का काम न होने के कारण पुनः विश्वविद्यालय लौट आए। सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए। वे काशी हिंदू विश्वविद्यालय में उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में अध्यापक के हिंदी विभाग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए एवं इस पद पर रहते हुए सन 1941 ईस्वी में उनकी श्वास के दौरान हुए हृदय गति बंद हो जाने के कारण मृत्यु हो गई। 1941 ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई। शुक्ल जी का साहित्यिक व्यक्तित्व विविध पन्नों वाला है। उन्होंने अपने साहित्यिक जीवन का आरंभ में लेख लिखे हैं और फिर गंभीर निबंधों का प्रवचन किया है। वो चिंतामणि में संकलित है। उन्होंने ब्रजभाषा और खड़ी बोली में फूट कर कविताएँ लिखी और एडविन आर्नल्ड के लाइट ऑफ एशिया का ब्रज भाषा में बुद्ध चरित्र के नाम से पद्यानुवाद किया। Edwin of light of Asia, light of Asia को उन्होंने ब्रज भाषा में बुद्ध चरित्र के नाम से पद्यानुवाद किया था। शुक्ल जी ने मनोविज्ञान, इतिहास, संस्कृत, शिक्षा एवं व्यवहार संबंधी लेखों एवं पत्रिकाओं के भी अनुवाद किए हैं तथा जोसेफ एडिसन के लिए प्लेजर्स ऑफ इमेजिनेशन का कल्पना का आनंद नाम से एक एवं रावल राखाल दास बंदोपाध्याय के शशांक उपन्यास का भी हिंदी में रोचक अनुवाद किया। उन्होंने शशांक उपन्यास का भी हिंदी में अनुवाद किया था। रामचंद्र शुक्ल ने जायसी ग्रंथावली तथा बुद्ध चरित्र की भूमिका को क्रमशः अवधि तथा ब्रजभाषा का भाषा शास्त्रीय विवेचन करते हुए उनका स्वरूप भी स्पष्ट किया है। अनुवादक के रूप में उन्होंने शशांक जैसे श्रेष्ठ उपन्यास का अनुवाद किया। शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, जिसमें काव्य प्रवृत्तियों एवं कॉपियों को परिचय भी है। उन्होंने साहित्य का इतिहास लिखा। हिंदी साहित्य का इतिहास उन्हीं के द्वारा लिखा गया है, जिसमें काव्य प्रवृत्तियाँ एवं कॉपियों का परिचय भी है। उनके लेख में काव्य की प्रवृत्तियों के बारे में परिचय है। उनकी समीक्षा भी लिखी है। दर्शन के क्षेत्र में भी उनकी विश्व प्रपंच पुस्तक उपलब्ध है। पुस्तक यूँ तो रेडल ऑफ द यूनिवर्स का अनुवाद है और उसकी लंबी भूमिका शुक्ल जी के द्वारा किया गया है। इस प्रकार शुक्ल जी ने साहित्य में विचारों के क्षेत्र में अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य किया है। इस प्रकार शुक्ल जी ने अपने विचार के क्षेत्र में साहित्य के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। इस संपूर्ण लेखन में भी उनका सबसे महत्वपूर्ण एवं कालजयी एवं समीक्षक निबंध लेखक एवं साहित्यिक इतिहासकार के रूप में प्रकट हुआ। रामचंद्र शुक्ल के समीक्षक व्यक्तित्व की दूसरी विशेषता या महानता है कि उन्होंने मानदंड निर्धारण और उनका प्रयोग दोनों कार्य एक साथ किए हैं तथा इस दोहरे कार्य में कथनी और करनी का अंतराल कहीं भी उपलब्ध नहीं होता, बल्कि या कहे कि अपने मनोविकारों वाले निबंधों में जीवन साहित्य और भावों के मध्य जो संबंध देखा था, उसी के आधार पर उन्होंने अपनी समीक्षा के मानदंड निर्धारित किए एवं इन सिद्धांतों का व्यावहारिक उपयोग भी किया।
उन्होंने सिद्धांत एवं व्यवहार के मध्य ऐसी संगीत श्रेष्ठतम आलोचकों में ही प्राप्त किया है, प्राप्त होती है। उनके जैसे प्रतिभावान व्यक्ति बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। उन्होंने हिंदी साहित्य को एक अग्रिम चरम सीमा तक पहुँचाया। आशा करती हूँ इससे आपको हिंदी गद्य के असाइनमेंट में कुछ मदद मिला होगा। धन्यवाद श्रोता मित्रों।